हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक नया वीडियो लेकर आया हूं, जिसमें मैं अस्थायी जोड़ अर्थात टेम्परेरी जॉइंट्स के बारे में आपको विस्तार से विवरण दूंगा। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरे channel triple one technical education को subscribe कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियो आसानी से आपको मिल सके। तो और छात्रों से एक और अनुरोध है कि वीडियो को शुरू से आखिरी तक देखिए ताकि वीडियो में मिलने वाले महत्वपूर्ण बिंदु आप तक आसानी से पहुंच सकें। अपने दोस्तों को वीडियो को शेयर कर लीजिए, जिससे आईटीआई और पॉलिटेक्निक के छात्रों को मेरे सब्जेक्ट से रिलेटेड वीडियो आसानी से मिल सके और महत्वपूर्ण जानकारी वो प्राप्त कर सकें। तो मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। स्क्रीन पर आप वीडियो के विवरण में देख सकते हैं। अब मैं आपके लिए स्क्रीन पर नज़र आ रहा है अस्थायी जोड़ अर्थात temporary joints. Temporary joints क्या कहलाते हैं, तो इसके बारे में हम अध्ययन करेंगे कि फिटिंग शाला अर्थात fitting शॉप से आशय अनेक प्रकार के अस्थायी जोड़ को बनाने तथा जोड़े जाने वाले अंगों तथा अन्य युक्तियों द्वारा तैयार हिस्सों को जोड़ने की क्रिया फिटिंग शाला के कार्यों के अंतर्गत आती है। फिटिंग शाला में कार्यखंड को मापन, मेजरिंग, चिन्हन, मार्किंग, काटना, कटिंग, रेतना, रबिंग, फाइलिंग, छिद्रण अर्थात ड्रिलिंग, चूड़ी काटना, थ्रेडिंग, टेपर करना, टेपरिंग आदि क्रिया fitting शॉप के अंतर्गत आने वाली क्रियाएँ हैं। मशीन को असेंबल असेंबल और डिसएम्बल करना भी फिटिंग शॉप के अंतर्गत आने वाली क्रियाएँ हैं। अब इसमें नीचे देखिए, फिटिंग शॉप के अंतर्गत आने वाली क्रियाएँ कौन-कौन सी हैं। तो फिटिंग शॉप में मुख्यतः अस्थायी जोड़, temporary joints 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 अर्थात प्रयोग अस्थायी रूप से प्रयोग होने वाले जॉइंट्स का अध्ययन करते हैं। इसके अंतर्गत सबसे पहले हम उन जॉइंट्स की युक्तियों का अध्ययन करेंगे। इनमें सबसे पहला नाम जो आता है वह है थ्रेड यानी कि चूड़ियाँ। थ्रेड थ्रेड, बोल्ट, ढिबरी, कुंजी, पिन आदि भी मुख्य अस्थायी जोड़ युक्तियों के अंतर्गत आने वाली युक्तियाँ या मशीनी अंग हैं। अब इसी क्रम में मैं प्रमुख जोड़ों की युक्तियाँ युक्तियाँ के बारे में अध्ययन करेंगे। इंजीनियरिंग की इंजीनियरिंग कार्य में मुख्यतः दो प्रकार की जोड़ युक्तियों का प्रयोग किया जाता है। अब यह जोड़ युक्तियाँ कौन-कौन सी हैं, तो इसमें सबसे पहला जो नाम आता है वह है स्थायी जोड़ अर्थात परमानेंट जॉइंट्स। ये वे जोड़ हैं जो एक, एक बार लगाए जाने के बाद आसानी से खोले या लगाए नहीं जा सकते हैं। ऐसे जोड़ों को हम स्थायी जोड़ या परमानेंट जॉइंट कहते हैं। जैसे फोर्जिंग, वेल्डिंग, सोल्डरिंग, ब्रेजिंग और रिवेटिंग आदि जोड़ परमानेंट जोड़ या स्थायी जोड़ की श्रेणी में आने वाले जोड़ हैं। इसी क्रम में जो अगला पॉइंट है वह है अस्थायी जोड़ अर्थात temporary joints.
ये वे जोड़ हैं जो एक बार लगाने के बाद आसानी से खोले अथवा पुनः लगाए जा सकते हैं। अस्थायी जोड़ जोड़ को आसानी से समंजित या एडजस्टेबल भी किया जा सकता है। इनकी मरम्मत, निरीक्षण आदि कार्य भी किया जा सकता है। अस्थायी जोड़ के प्रमुख युक्तियाँ ये निम्न प्रकार से हैं। अस्थायी जोड़ में जो पहला नाम आता है वह है चूड़ी अथवा थ्रेड। मैकेनिकल इंजीनियरिंग में चूड़ियों का बड़े पैमाने पर प्रयोग किया जाता है। चूड़ियों को दो भागों में में प्रमुख रूप से बांटा जा सकता है। बांटा जाता है। इसमें सबसे पहला जो नाम आता है वह है ब्रह चूड़ी अर्थात मेल थ्रेड, और दूसरी है अंता चूड़ी या फीमेल थ्रेड। यहाँ पर मैंने विभिन्न चूड़ियों को फिगर के माध्यम से दर्शाया है। आप जो स्क्रीन में देख रहे हैं वह है बी चूड़ी। बी चूड़ी बी आकार की सेब लिए हुई टीथ वाली चूड़ी है। इसमें एक प्रथम चूड़ी से दूसरी चूड़ी के बीच में 60 डिग्री का कोण बनाए हुए टीथ होते हैं। इसके बाद में अगली जो थ्रेड है वह है एक्मे चूड़ी। इसमें चूड़ी के बीच का कोण साठ सॉरी थर्टी डिग्री तक होता है। इसी क्रम में जो अगली चूड़ी है वह है वर्गाकार। इसमें जो दांते होते हैं वो वर्गाकार आकृति लिए हुए होते हैं। ठीक इसी क्रम में जो अगली चूड़ी है वह है नक्कल चूड़ी अर्थात नक्कल थ्रेड। इसमें चूड़ियों का जो कोण होता है वह 30 डिग्री के एंगल पर होता है। अब अगली है आरी दाता चूड़ी। आरी दाता चूड़ी में कोण 30 डिग्री के कोण पर होता है। नेक्स्ट, अब हमने इसी में एक चूड़ी की संरचना और उसके भागों को बताया है। इसमें हमने एक चूड़ी को देख रहे हैं। ऊपरी भाग को चूड़ी का कोण कहते हैं। एक दांते से दूसरे दांते या एक टीथ से दूसरे टीथ की दूरी पिच कहलाती है।
दांते के भीतरी भाग को जड़ व्यास कहते हैं। दांते के मध्य से निकलने वाली रेखा मध्यम, मध्य रेखा कहलाती है और चूड़ी के मध्यम भाग को दीर्घ व्यास कहते हैं। इसी क्रम में टीथ के मध्य से निकलने वाली रेखा पिच व्यास कहलाती है। टीथ के ऊपरी भाग को शिखर कहते हैं तथा टीथ की पूरी गहराई एच से प्रदर्शित की जाती है। तो ये मुख्यतः चूड़ी के भाग हो गए। अब इसके क्रम में मैं विभिन्न प्रकार के bolts के बारे में अध्ययन करेंगे। प्रमुख रूप में से नट बोल्ट का उपयोग दो अंगों को अस्थायी रूप से जोड़ने तथा घुमाऊ गति पारेषण में किया किया जाता रहा है, जाता है। इसी क्रम में जो पहला बोल्ट है वह है आर पार बोल्ट। इस बोल्ट का प्रयोग मशीन भागों में आर पार छेद कर के बोल्ट को पिरो देते हैं। यह बोल्ट जोड़ अधिक संतोषप्रद अच्छा कार्य करने वाला होता है। <clears throat> बोल्ट के टूट जाने या खराब होने की स्थिति में इसे बदल देते हैं। इनका प्रयोग ऑटोमोबाइल क्षेत्र में में अधिकता से किया जाता है। अब यहाँ पर आर पार बोल्ट का एक फिगर के रूप में दर्शा रहा हूँ। इसमें मशीनी सतह के दो पार्टों में ऊपर की भाग से हमने आर पार बोल्ट को पिरोया है। ऊपरी भाग शिखर, निचला भाग पुछ या टेल के रूप में दर्शाया है। इसी क्रम में अगला जो बोल्ट है वह है carriage bolt. Carriage bolt, इस बोल्ट का प्रयोग उस परिस्थिति में होता है जब बोल्ट का शिखर लकड़ी पर सहारा देते हुए लगाना होता है। बोल्ट का शिखर हेड वर्गाकार काट का वाला होता है, जिसे यह आसानी से कसा जा सकता है और बोल्ट लकड़ी की सतह पर फिट किया जा सकता है। यहाँ पर एक बोल्ट दर्शाया गया है, carriage bolt, ऊपरी भाग शिखर, निचला भाग वर्गाकार भाग और मध्य निचले हिस्से को चूड़ी बनी हुई हमें नजर आ रही है। अब इसी क्रम में अगला जो बोल्ट है वह है stud bolt. ये बोल्ट दोनों सिरों पर चूड़ी होती है। मशीन की सतह के दोनों ओर छेद करके फिट कर दिया जाता है। stud bolt में हेड सिरा नहीं होता है। इसका प्रयोग सिलेंडर की सतह को जोड़ने के लिए किया जाता है। बीच में चपटा वर्गाकार भाग भाग बोल्ट को कसने या खोलने में सहायक होता है। stud bolt ढलवा लोहे या इस्पात का बना बोल्ट है। जब जॉब को बोल्ट की कॉलर से सतह पर टिकाया जा सकता है। अब यहाँ पर एक stud bolt को दर्शाया गया है। आप फिगर में देख सकते हैं। stud bolt के ऊपरी भाग ढिबरी, निचले भाग बोल्ट के द्वारा कसा हुआ है, मध्य भाग कॉलर, ऊपरी सिरा बिंदु या टिप, मध्य वर्गाकार भाग। तो यह हुआ stud bolt. अब इसी क्रम में जो अगला बोल्ट है, अगला बोल्ट है वह है नीब बोल्ट। अब नीब बोल्ट के बारे में हम वीडियो में जानकारी लेंगे। नीब बोल्ट अर्थात foundation bolt.
foundation bolt अनेक मशीनों और ढांचों में नींव या फाउंडेशन को बांधने के लिए लिए प्रयोग किया जाता है। बोल्ट को नींव में गड्ढे में गाड़ देते हैं और सीमेंट और रेत की मसाले की सहायता से नींव या बोल्ट में जमा देते हैं। नींव बोल्ट को नींव में नींव में लगाने के लिए के बाद ऊपर से सीसा, लेड तथा सल्फर आदि का प्रयोग करते हैं करते हैं और ऊपर से ढिबरी को कस दिया जाता है। नींव बोल्ट की सहायता से मशीन में पैदा होने वाले कंपन, वाइब्रेशन, झटकों होने, झटकों से होने वाली हानि या क्षति से मशीन को बचाया जाता है या बचाया जा सकता है। मशीन या में नींव प्रमुख नींव बोल्ट के कौन-कौन से प्रकार हैं, अब हम इनके बारे में अध्ययन करेंगे। तो इसमें सबसे पहला जो नाम आता है वह है आंख या लूप बोल्ट। आई या लूप बोल्ट, यह नींव बोल्ट इस्पात की छड़ को फोर्जिंग क्रिया द्वारा मोड़कर बोल्ट के निचले भाग को गोलाकार आंख के आकार का बनाकर इस गोल छेद से से छड़ को निकाल कर गोल भाग को नींव में गाड़ दिया जाता है। आंख बोल्ट का प्रयोग मशीनों में में पैदा होने वाले कंपन झटकों से मशीन की सुरक्षा के लिए किया जाता है। अब यहाँ पर मैं एक नींव बोल्ट का फिगर दर्शा रहा हूँ। यह एक आई बोल्ट है। इसका ऊपरी भाग हेड, निचला भाग बोल्ट, उससे नीचे बासर, मशीनी आधार, आई यानी कि आंख, बीच से निकलने वाली छड़, सीमेंट का कवर, इस साइड में आप देख सकते हैं नींव और चूड़ी। यह एक <coughs> आई बोल्ट है। अब इसी क्रम में अगला जो बोल्ट है वह है टी शीर्ष bolt, T head bolt. <coughs> यह बोल्ट का आकार अंग्रेजी के अक्षर टी के आकार का होता है, जो इस्पात से फोर्जिंग क्रिया द्वारा बनाया जाता है। इसका मध्य सिरा वर्गाकार होता है। निचले सिरे को नींव में सीमेंट कंक्रीट की सहायता से लगा दिया जाता है तथा ढिबरी को मशीन के आधार से कस दिया जाता है। अब यहाँ पर हम टी शीर्ष बोल्ट के फिगर को देख रहे हैं। ऊपरी भाग हेड बोल्ट, मशीनी आधार, चूड़ी, थ्रेड, बोल्ट का वर्गाकार भाग और नींव। यहाँ पर चित्र के माध्यम से टी शीर्ष बोल्ट को दर्शाया गया है। अब हम इसी क्रम में अगला जो बोल्ट है वह है वर्ग शीर्ष बोल्ट, अर्थात square head bolt. यह बोल्ट का शीर्ष हेड वर्गाकार होता है। गर्दन के साथ एक गोल प्लेट लगी हुई होती है है। प्लेट का क्षेत्र अधिक होने से मशीन का भार क्षेत्र की अधिक क्षेत्र में सहन करने की स्थिति प्राप्त कर लेता है और यह मुख्यतः इस्पात का बना हुआ होता है। कहने का मतलब यह है कि यह बोल्ट निचले भाग पर छितरी हुई प्लेट या फैली हुई प्लेट से मशीनी भार को आसानी से सहन कर सकता है, जो मशीन न्यू बोल्ट के रूप में बड़े पैमाने पर प्रयोग की जाती है। अब यहाँ पर वर्गाकार बोल्ट का एक फिगर से दर्शाते हैं। यह आप वर्गाकार बोल्ट स्क्रीन में देख रहे हैं। ऊपरी भाग हेड, निचला बोल्ट, मशीनी आधार और प्लेट। यह प्लेट ही मशीन के भार को आसानी से सहन करने में सहायक होती है। तो यह है वर्ग शीर्ष बोल्ट। अब हम इसी क्रम में rag bolt के बारे में अध्ययन करेंगे। यह बोल्ट आयताकार होता है जो टेप लंबाई में होता है, टेपर लंबाई में होता है। निचले नीचे की ओर का क्षेत्रफल अधिक होता है, होता जाता है। किनारे आगे की ओर धसी हुई होती हैं।
इसका प्रयोग अधिकतर भारी मशीनों में किया जाता है। सीमेंट तथा कंक्रीट से नींव को भर दिया जाता है। मशीनी आधार के ऊपर ढिबरी से मशीन का आधार को कस दिया जाता है। लैंड सीसा से ढिबरी को सील कर दिया जाता है। अब यहाँ पर एक rag bolt के फिगर के माध्यम से इसको दर्शाया गया है। ऊपरी भाग हेड, निचला भाग ढिबरी, उससे निचला भाग बासर, ऊप निचली सतह मशीनी आधार, लेड सीमेंट कंक्रीट का स्तर और यह है rag bolt. अब इसी क्रम में जो अगला बोल्ट है वह है लेविश बोल्ट। यह बोल्ट टेपर taper bolt होता है, प्रयोग होता है तथा भारी मशीनों को आधार से बांधने के लिए प्रयोग किया जाता है। इस बोल्ट का प्रयोग मुख्यतः भारी मशीनों में को नींव से जोड़ने के लिए करते हैं। यह टेपरित होता है। छेद की इस इस टेपरित साइड से साथ में फिट कर दिया जाता है। तो यहाँ पर लिफ्टिंग लेविस बोल्ट को फिगर के माध्यम से बताया गया है। आप नीचे देख रहे हैं, ऊपरी भाग हेड, निचला भाग ढिबरी, उसके मध्य बासर, मशीनी आधार, कंक्रीट की तह, सीमेंट कंक्रीट की तह और टेपरित बॉडी लेविस बोल्ट को इस फिगर में दर्शाया गया है। अब इसी क्रम में जो अगला बोल्ट है वह है lifting bolt. Lifting bolt, यह बोल्ट वृत्ताकार आकार का बोल्ट है। इसके ऊपरी भाग को गुरुत्व केंद्र के ठीक ऊपर भाग से बोल्ट को कस कर भारी मशीनों को ऊपर उठाने के लिए प्रयोग किया जाता है। इस बोल्ट का अधिकतम प्रयोग Generator, motor, cylinder, compressor, gear, bolt, turbine आदि के बड़े पैमाने पर लिफ्टिंग कार्य में किया जाता है। अर्थात भारी मशीनों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर उठाकर रखने के लिए हम लिफ्टिंग बोल्ट या नींव, lifting bolt, नींव बोल्ट का प्रयोग करते हैं। अब यहाँ पर हमने लिफ्टिंग बोल्ट को फिगर के माध्यम से दर्शाया है। यह भाग आंख या बोल्ट कहलाता है। इसका व्यास एक दशमलव पाँच सेंटीमीटर तक होता है। मशीनी आधार बोल्ट का निचला चूड़ी वाला सिरा, यह है लिफ्टिंग बोल्ट। अब इसी क्रम में अगला जो बोल्ट है वह है टी शीर्ष बोल्ट, t head bolt. यह t head bolt होता है जिसका प्रयोग बाइस, ग्राइंडर मशीन आदि को टेबल से बांधने के लिए किया जाता है। इस बोल्ट का ऊपरी सिरा अंग्रेजी के अक्षर टी के समान होता है और निचला सिरा निचला सिरा चूड़ी कटी हुई होती है। Hook bolt बोल्ट इसी क्रम में अगला जो बोल्ट है वह है hook bolt. यह बोल्ट इस्पात का बना हुआ अंग्रेजी के अक्षर जे के समान होता है, जो मशीन की नींव से सीमेंट कंक्रीट में लगा दिया जाता है। ऊपरी सिरा वर्गाकार होता है तथा चूड़ी कटी हुई होती है, जिसमें मशीनी आधार या ढिबरी को की सहायता से लगा दिया जाता है। अब यहाँ पर दोनों प्रकार के बोल्ट दर्शाए गए हैं। टी एंकर बोल्ट, ऊपरी सिरा टी आकार का यह बोल्ट है, निचला भी टी आकार का होता है, मध्य में ढिबरी बासर लगा हुआ होता है, नीचे सीमेंट के स्तर से इसको सेट कर दिया जाता है। अब यहाँ पर आप hook bolt देख रहे हैं। Hook bolt भी निचला सिरा जे आकार का होता है, इसका ऊपरी सिरा बोल्ट में दर्शाया गया है, निचला सिरा बासर में से दर्शाया गया है। तो ये हुए हमारे अस्थायी जोड़ युक्तियाँ।
अब इसका अगला भाग हम पार्ट टू वीडियो में दर्शाएंगे या बताएंगे। आप अगला भाग अस्थायी जोड़ का मेरे channel triple one technical education में पा सकते हैं। मेरे channel ko subscribe कर लीजिए और बेल आइकन का बटन दबा लीजिए ताकि इसी क्रम में आने वाले एजुकेशन के वीडियो आप तक आसानी से मिल सकें। धन्यवाद।